हेलो दोस्तों, welcome to the magical school. यूं तो कितने ही पॉटर हेड होंगे जिनकी harry potter सीरीज में फेवरेट कैरेक्टर hermione होगी, लेकिन ऐसे बहुत ही कम लोग होंगे जिन्होंने harry potter सीरीज की बुक्स को पढ़ा हुआ होगा। इसीलिए आज मैं आपको hermione से जुड़े उन सीक्रेट्स और फैक्ट्स के बारे में बताऊंगा जो सिर्फ प्योर ब्लड पॉटर हेड ही जानते होंगे, यानी कि जिन्होंने बुक्स को पढ़ा हुआ होगा। इसीलिए अपने हेडफोन्स तैयार रखो क्योंकि ये मैजिकल जर्नी बहुत ही मजेदार होने वाली है। लेकिन उससे पहले अगर आपको फैंटेसी और हॉरर मूवीज की एक्सप्लेनेशन देखना पसंद है तो आप हमारे सेकंड चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट भी कर सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
You're a wizard, Harry.
अब चाहे आपने harry potter सीरीज की मूवी देखी हो या फिर बुक्स को पढ़ा हो, आपको बोगार्ट यानी कि बहरूपिये के बारे में तो मालूम ही होगा। बहरूपिया वही होता है जो हमारे सबसे बड़े डर में बदल जाता है। और अगर आपको बहरूपिये के बारे में नहीं पता तो मैं हेडमास्टर डम्बलडोर से आपकी कंप्लेंट करूंगा कि आप लोग प्रोफेसर ल्यूपिन की क्लास में ध्यान नहीं दे रहे हो। खैर मुझे मालूम है बहरूपे के बारे में तो सभी पॉटरहेड जानते ही होंगे, लेकिन बहुत ही कम लोग ये बात जानते होंगे कि बहरूपिया hermione के सामने किस चीज में बदलेगा और आखिर hermione का सबसे बड़ा डर क्या है। लेकिन बुक रीडर्स को ये बात मालूम होगी कि प्रिजनर ऑफ अज़काबान बुक के चैप्टर 16 में जब Hermione defence against dark art के एग्जाम को देने के लिए जाती है तो वहाँ hermione के सामने बहरूपिया प्रोफेसर मैकगोनिकल में बदल जाता है, जहाँ प्रोफेसर मैकगोनिकल hermione से बोल रही होती है कि hermione हर एक सब्जेक्ट में फेल हो गई है। तो हम कह सकते हैं कि hermione का सबसे बड़ा डर एग्जाम में फेल होना है। नंबर टू, ये तो हम सभी जानते हैं कि hermione का हाउस ग्रिफिंडोर था और ग्रिफिंडोर हाउस में ही hermione की हैरी और रॉन से दोस्ती हुई। लेकिन ये बात सिर्फ बुक रीडर्स ही जानते होंगे कि शॉर्टिंग हैट hermione को रेवेनक्लो हाउस में डालने वाली थी। Order of the Phoenix book के चैप्टर 19 में hermione टेरी बूट को बताती है कि शॉर्टिंग हैट ने उसे पहले रेवेनक्लो हाउस में डालने का फैसला किया था, लेकिन बाद में शॉर्टिंग हैट को लगा कि hermione के लिए ग्रिफिंडोर हाउस ही बेस्ट रहेगा, इसीलिए hermione को ग्रिफिंडोर हाउस में चुना गया। Number three, Order of the Phoenix movie में हमने देखा ही था कि अमरेज की वजह से डम्बलडोर आर्मी को कितनी प्रॉब्लम होती थी। वो लोग हॉगवर्ट्स में खुलकर एक दूसरे से बात नहीं कर पाते थे, क्योंकि अगर वो लोग ग्रुप में खड़े होकर डीए की प्रैक्टिस के लिए अगली डेट के बारे में डिस्कशन करते तो अमरेज को इन सभी चीजों के बारे में पता चल जाता। इसीलिए हैरी को सभी मेंबर्स तक प्रैक्टिस की अगली डेट बताने में बहुत ही ज्यादा दिक्कत होती थी। लेकिन बुक रीडर्स को ये बात मालूम होगी कि बुक में hermione ने इन सभी चीजों का सॉल्यूशन ढूंढ लिया था। hermione ने डीए के हर एक मेंबर को एक फेक गैलियन दिया था, जिस पर hermione ने प्रोटीन चार्म का यूज किया था। इसीलिए हैरी डीए की प्रैक्टिस के लिए जब भी डेट और टाइम डिसाइड करता था तो वो उस डेट को अपने फेक गैलियन में लिख देता था, जिस वजह से हर एक डीए के मेंबर के कॉइन पर वही डेट अपने आप लिख जाती थी और सभी मेंबर्स को पता चल जाता था कि अगली प्रैक्टिस की डेट क्या है।
Number four, Harry Potter and the Goblet of Fire movie में हमने देखा ही था कि रीटा स्कीटर जो डेली प्रॉफिट की रिपोर्टर थी, उसे लोगों की लाइफ के बारे में मिर्च मसाला लगाकर लिखने में कितना मजा आता था। यहाँ तक कि रीटा ने डम्बलडोर की डेथ के बाद डम्बलडोर की लाइफ के ऊपर भी एक बुक लिखी थी, जिसका नाम था the life and lies of Albus Dumbledore. और ट्राइविजर्ड टूर्नामेंट में रीटा ने हैरी का जीना मुश्किल कर दिया था। यहाँ तक कि रीटा ने यह भी पता लगा लिया था कि हैग्रिड एक हाफ जाइंट है और इस बारे में न्यूज़पेपर में छाप दिया था, जिस वजह से हैग्रिड को बहुत ही ज्यादा हेट मिल रही थी। हालांकि मूवी में ये कभी भी पता नहीं लग पाया कि रीटा को इन सभी चीजों के बारे में पता कैसे चलता था, लेकिन बुक में हरमाइनी ने इस बारे में पता लगा लिया था कि रीटा एक अनरजिस्टर्ड एनिमेगस है और वो बीटल में बदल सकती है। इसीलिए रीटा स्कीटर बीटल बन के छुपके से लोगों की बातें सुन लेती थी और उन सभी चीजों को अपने न्यूज़पेपर में छाप देती थी। Number five, Deathly Hallows part two movie में हमने देखा ही था कि जिनी अकेले ही बेलाट्रिक्स से ड्यूल कर रही थी, जिसके बाद मॉली बेला को मार देती है। लेकिन अगर आपने बुक पढ़ी होगी तो आपको ये मालूम होगा कि जिनी अकेले नहीं बल्कि हरमाइनी और लूना के साथ बेलाट्रिक्स से फाइट कर रही थी, जिसके बाद बुक में भी मॉली ही बेलाट्रिक्स को मार देती है। Number six, Harry Potter and the Goblet of Fire book में हरमाइनी ने हाउस एल्फ की कंडीशन को सुधारने के लिए एस पी ई डब्ल्यू नाम की एक ऑर्गेनाइजेशन को शुरू किया था। इस बारे में तो अब तक सभी पॉटरहेड जानते ही होंगे, क्योंकि इस बारे में मैं अपनी पुरानी वीडियो में कई बार बता चुका हूँ। लेकिन आपको ये बात मालूम नहीं होगी कि सीरीज खत्म होने के बाद भी हरमाइनी ने एस पी ई डब्ल्यू के कंसेप्ट को छोड़ा नहीं, और इस बार उसने सिर्फ हाउस एल्फ के लिए ही नहीं बल्कि सभी मैजिकल क्रिएचर्स की कंडीशन को सुधारने के लिए बहुत सी चीजें की। Harry Potter सीरीज खत्म होने के बाद हरमाइनी के मिनिस्ट्री ऑफ मैजिक बनने से पहले उसने regulation and control of magical creatures के डिपार्टमेंट में काम किया, जहां उसने मैजिकल क्रिएचर्स की कंडीशन को सुधारने के लिए बहुत सारे नए लॉज को बनाया, जिसकी वजह से मैजिकल क्रिएचर्स की कंडीशन wizarding वर्ल्ड में बहुत ही ज्यादा इंप्रूव हुई। Number seven, half blood prince movie में डम्बलडोर की डेथ के बाद जब हैरी ने वोल्डेमॉर्ट के सभी हॉक्रक्स को ढूंढकर डिस्ट्रॉय करने का फैसला किया था, तो हरमाइनी हॉगवर्ट्स से जाने से पहले डम्बलडोर के ऑफिस से हॉक्रक्स से रिलेटेड सभी बुक्स को चुरा लेती है, ताकि हॉक्रक्स हंटिंग के टाइम ये बुक्स उनके काम आ सके। हालांकि इस सीन को मूवी में नहीं दिखाया गया, लेकिन बुक रीडर्स इस सीन के बारे में जानते होंगे। Number eight, Order of the Phoenix movie में जब हैरी डम्बलडोर आर्मी के साथ सीरियस को बचाने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ मैजिक में जाता है, क्योंकि वोल्डेमॉर्ट ने हैरी को ऐसा विजन दिखाया था कि वो वहां पर सीरियस को मारने वाला है, लेकिन मिनिस्ट्री ऑफ मैजिक में पहुंचने के बाद हैरी को पता चलता है कि ये सभी वोल्डेमॉर्ट की चाल थी, क्योंकि वो उसके जरिए प्रोफेसी को पाना चाहता था। जिसके बाद वहां पर डम्बलडोर आर्मी और डेथ ईटर्स के बीच फाइट होने लगती है, लेकिन तभी फीनिक्स के मेंबर वहां आ जाते हैं, जिस वजह से डम्बलडोर आर्मी के मेंबर सही सलामत बच जाते हैं। लेकिन अगर आपने बुक पढ़ी होगी तो आपको मालूम होगा कि डेथ ईटर्स और डम्बलडोर आर्मी के बीच हुई फाइट में हरमाइनी लगभग मरने ही वाली थी। डोलोहोफ नाम के एक डेथ ईटर ने हरमाइनी के ऊपर एक कर्स का यूज किया था, जिसके बाद हरमाइनी बेजान होकर वहीं पर बेहोश हो गई थी। हालांकि बाद में जाकर हरमाइनी ठीक हो जाती है, लेकिन इस सीन को मूवी में नहीं दिखाया गया। तो आपको इन सभी फैक्ट्स में से कौन सा फैक्ट पसंद आया, comment बॉक्स में जरूर बताना।
अब अगर आप जानना चाहते हैं कि मगल बोर्न बच्चों को हॉगवर्ट्स में कैसे चुना जाता है तो राइट वाली वीडियो देखें, और अगर आप द नन मूवी की एक्सप्लेनेशन देखना चाहते हैं तो लेफ्ट वाली वीडियो देखें। और अगर आप wizarding वर्ल्ड से अपडेटेड रहना चाहते हैं तो आप हमारे सोशल मीडिया पेजेस को भी फॉलो कर सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो ज्यादा ही पसंद आ गई हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।